Hello friends, मैं हूं Atmaram Tayade और आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Technical Atmaram पर। दोस्तों, आज का टॉपिक है star delta starter. Star delta starter के मैं जो Top5 question जो है मैं आपके सामने ला रहा हूँ दोस्तों। ये ऐसे क्वेश्चन है जो हर इंटरव्यू में पूछे जाते हैं, ITI वालों को भी पूछे जाते हैं, Diploma वालों को भी पूछे जाते हैं और डिग्री वालों को भी पूछे जाते हैं। जब भी हम star delta starter के बारे में कोई बात करते हैं दोस्तों, तो हमें बहुत सारे कंफ्यूजिंग का सामना करना पड़ता है, है ना। इंटरव्यूअर हमें क्रॉस करके ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछता है जो हम क-, उस, जिसमें हम कंफ्यूज हो जाते हैं। तो कुछ इसी टाइप के क्वेश्चन जो है मैं आपके सामने ला रहा हूँ दोस्तों। तो शुरू करते हैं आज का ये टॉपिक। सबसे पहला क्वेश्चन है, मोटर में star delta starter क्यों लगाते हैं? ये तो बेसिक सी चीज़ है, मोटर में star delta starter क्यों लगाते हैं? तो इसका आंसर है कि सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि हमारे जो मो-, छोटी मोटर होती है उसमें हम star delta starter नहीं लगाते, लेकिन बड़ी में ही लगाते हैं। इसमें एक ध्यान रखने वाली चीज़ है, इंटरव्यू ये भी पूछे हैं कितने एचपी तक के मोटर में star delta starter लगाते हैं, तो आपको उसका जवाब देना है कि 5 एचपी के ऊपर जितनी भी मोटर है उसमें star delta starter लगाया जाता है, 5 एचपी को भी लगाया जाता है, ठीक है। अब इसमें, इसमें star delta starter क्यों लगाते हैं, तो मैं आपको एक उदाहरण के तौर पे बता दूं कि जैसे, आ, हमारी कोई बस है, कोई बस है या बाइक है, ठीक है, उसकी अगर जैसे हम बाइक को मतलब शुरू करते ही 200 की स्पीड पे सडनली अगर बाइक आ जाए तो क्या हो जाएगा। सबसे पहली बात तो कोई भी बाइक 200 की स्पीड डायरेक्ट पकड़ मतलब शुरू करते ही डायरेक्ट 200 की स्पीड पे आती ही नहीं है, ठीक है। हम जैसे ही मतलब शुरू करते हैं फिर धीरे धीरे उसकी स्पीड 0 से होती होती 20, 40, 50, 60, 80, 100 ऐसे ही उसकी स्पीड जो है बढ़ती जाती है। उसी तरह मोटर को भी स्लोली स्लोली रोटेट करते रहते घुमाया जाता है, उसकी स्पीड बढ़ाते जाते हैं और एक फुल स्पीड पे उसको मतलब श-, ला के छोड़ देते हैं। यही star delta starter का काम होता है दोस्तों। ये इसलिए करते हैं कि अगर मोटर सडनली अगर फुल स्पीड पे आ जाए तो उसमें क्या होगा कि मोटर का वाइंडिंग जल सकती है, मोटर सडनली हाई करंट ले लेंगी, मोटर अपना फाउंडेशन भी तोड़ सकती है, ठीक है। इसलिए थ्री फेज वाली मोटर जो रहती है उसका जो स्टार्टिंग टार्क रहता है, ठीक है, वो बहुत घातक हो सकता है। ज़्यादा पावर की मोटर रहती है, पाँच एच पी के ऊपर, मतलब बहुत बड़ी बड़ी मोटरें आ गई, ठीक है, तो वो अपना फाउंडेशन तोड़ सकती है और ये मोटरें बहुत कॉस्टली होती है। इसलिए उनकी सेफ्टी के लिए हम star delta starter लगाते हैं, क्योंकि जैसे ही मोटर को शुरू करें, मोटर पहले धीरे धीरे घूमना शुरू करे, फिर ऐसा घूमते घूमते वो अपने फुल स्पीड पे आ, आ जाए, ठीक है दोस्तों। तो इसलिए star delta starter का यूज़ करते हैं। पहले मोटर इसमें स्टार में घुमाया जाता है, स्टार में मोटर स्लोली घूमती है, फिर जैसे जैसे वो स्पीड बढ़ती जाती है तो उसको डेल्टा में कन्वर्ट कर दिया जाता है, फिर मोटर बाद में डेल्टा में घूमने लग जाती है, ठीक है दोस्तों। तो यही star delta starter का मेन यूज़ होता है मोटर में, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन पे चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, star delta starter में कितने कॉन्टेक्टर होते हैं? ये बहुत बड़ा पॉइंट है। Star delta starter में दोस्तों तीन कॉन्टेक्टर होते हैं। तीन कॉन्टेक्टर कौन कौन से होते हैं? एक तो आप नाम से ही पहचान जाएंगे, एक स्टार कॉन्टेक्टर रहता है, एक डेल्टा कॉन्टेक्टर रहता है, ठीक है, और एक जो कॉन्टेक्टर रहता है दोस्तों वो मेन कॉन्टेक्टर रहता है, ठीक है। ये तीन कॉन्टेक्टर star delta starter में लगे होते हैं। दोस्तों मैंने star delta starter के कंट्रोलिंग सर्किट के ऊपर एक सेपरेट video बनाया है, ठीक है, जिसमें सब star delta starter का पूरा कंट्रोल सर्किट बताया गया है, सिस्टमेटिक तरीके से बताया गया कौन सा कॉन्ट्रैक्टर कैसे काम करता है, जो भी है सब, ठीक है दोस्तों। तो आप उस video को ज़रूर देखिएगा। अब इसमें चलते हैं, star delta starter में कितने कॉन्ट्रैक्टर, तो तीन कॉन्ट्रैक्टर होते हैं, एक स्टार कॉन्ट्रैक्टर रहता है, एक डेल्टा कॉन्ट्रैक्टर रहता है। स्टार कॉन्ट्रैक्टर इसलिए रहता है कि मोटर स्लोली घुमाने के लिए, डेल्टा कॉन्ट्रैक्टर इसलिए रहता है कि मोटर बाद में फुल स्पीड पे चलाने के लिए, ठीक है। और एक मेन कॉन्ट्रैक्टर रहता है दोस्तों, ये मेन कॉन्ट्रैक्टर ये कंटिन्यू चलता रहता है, ये मेन कॉन्ट्रैक्टर सप्लाई से डायरेक्ट कनेक्ट रहता है, ठीक है दोस्तों। तीसरा क्वेश्चन है, star delta starter में टाइमर क्यों लगाया जाता है? तो इसमें star delta starter में टाइमर लगाना बहुत इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों। यह इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि सबसे पहले तो हम मोटर स्टार में घुमाते हैं स्लोली चलाने के लिए, बाद में डेल्टा में घुमाते हैं। तो अब हमें यह समय के निश्चित करना है कि इतने समय बाद हम उसको डेल्टा में घुमाने का प्रयास करेंगे, ठीक है। सबसे पहले स्टार में घुमाएंगे, उसके बाद डेल्टा में घुमाएंगे, तो कि इसमें कितने समय का गैप होना चाहिए। तो यह टाइमर के ऊपर हम सेटिंग कर रहे थे कि कम से कम पहले मोटर स्टार में घूमे, उसके छः सेकंड बाद डेल्टा में घूमे। हम कुछ भी टाइमर पे सेटिंग कर सकते हैं, छः सेकंड कर सकते हैं, पाँच सेकंड कर सकते हैं, सात सेकंड, कुछ भी कर सकते हैं, ये अपने इच्छा अनुसार होता है, ठीक है।
जैसे छः सेकंड का भी कर दिया तो मोटर पहले स्टार्टर स्टार में स्टार में घूमेंगी, उसके बाद छः सेकंड बाद वो मोटर डेल्टा में घूमना प्रारंभ हो जाएँगी। ठीक है दोस्तों, मतलब फुल स्पीड पे मोटर आ जाएँगी। मतलब मोटर को फुल स्पीड पे आने के लिए छः सेकंड का टाइम दिया जाता है। ठीक है दोस्तों, अगला पॉइंट है कौन सा कॉन्टेक्टर पहले होल्ड होता है। यह मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये हर इंटरव्यू में पूछा ही जाता है, हंड्रेड एंड टेन परसेंट। यहाँ पे नोट कर लीजिए कौन सा कॉन्टेक्टर पहले होल्ड होता है। तो सबसे पहले स्टार कॉन्टेक्टर होल्ड होता है दोस्तों, क्योंकि पहले स्टार में घुमाते हैं इसलिए स्टार कॉन्टेक्टर होल्ड होगा। उसके बाद कौन सा कॉन्टेक्टर होल्ड होगा? उसके बाद दोस्तों मेन कॉन्टेक्टर होल्ड होगा और उसके बाद डेल्टा कॉन्टेक्टर होल्ड होगा। यह सीक्वेंस आप जरूर याद रखना दोस्तों, पहले स्टार, फिर मेन, फिर डेल्टा कॉन्टेक्टर होल्ड होगा। ठीक है दोस्तों, पांचवा पॉइंट है N O N C contact क्या होते हैं। तो N O N C contact दोस्तों बहुत ही सिंपल रहते हैं। एन ओ एन सी मतलब एन ओ का फुल फॉर्म होता है नॉर्मली ओपन, एन सी का फुल फॉर्म होता है नॉर्मली क्लोज। नॉर्मली ओपन मतलब जो कॉन्टैक्ट ओपन है वो नॉर्मली ओपन कहते हैं उसको, और जो नॉर्मली क्लोज मतलब जो कॉन्टैक्ट क्लोज है, एक दूसरे से चिपके हुए हैं, वह एन सी कहलाते हैं, मतलब नॉर्मली क्लोज कहलाते हैं। ठीक है दोस्तों, नॉर्मली ओपन हम जब किसी बटन को चालू करते हैं, मोटर स्टार्ट करने के लिए जिस बटन का यूज़ करते हैं हम, उसके पीछे एक एनओ लगा रहता है, मतलब नॉर्मली ओपन लगा रहता है। ठीक है दोस्तों, और जब हम मोटर को बंद करते हैं तो उसके पीछे एनसी बटन लगा रहता है, मतलब नॉर्मली क्लोज, क्योंकि वो पहले से ही क्लोज है। जैसे हम उसको बंद करने के लिए दबाएंगे तो वो सर्किट को हम ओपन कर देंगे, क्लोज था तो ओपन हो गया वो, इससे सर्किट की सप्लाई रुक जाती है और हमारा मोटर बंद हो जाती है दोस्तों। इसी तरह एनओ का भी होता है, नॉर्मली ओपन है मतलब सर्किट पास नहीं हो रहा है, मतलब करंट पास नहीं हो रहा है आगे मोटर चलाने के लिए, इसलिए हम उसको हाथ से दबा के उसको क्लोज करते हैं। ओपन रहता है तो उसको क्लोज करते हैं, तो ये नॉर्मली ओपन हुआ दोस्तों। तो ये पांच क्वेश्चन है दोस्तों। यह एक electrician या डिप्लोमा के फ्रेशर बंदों के लिए मैंने ये बनाया है दोस्तों। ठीक है, अगर आपको किसी पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर आपका कोई क्वेश्चन आंसरिंग अगर कुछ चाहिए तो आप मुझे कमेंट्स कीजिए, मैं उसके ऊपर एक वीडियो ज़रूर बनाऊंगा दोस्तों। ये मेरा भी स्टार्टिंग है Interview Question में कि ये सेकंड टॉपिक है मेरा। ठीक है, तो आप मुझे गाइड कीजिए, मुझे बताइए कि कौन से टॉपिक के ऊपर मैं वीडियो बनाऊं। ठीक है दोस्तों, अगर दोस्तों मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। सब्सक्राइब करने का कोई चार्जेस नहीं है दोस्तों, फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।